हाय एवरीवन, आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है। Welcome to SVAROOP ACADEMY. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे झारखंड सहायक आचार्य परीक्षा जो पूरी हो चुकी है, उसका रिजल्ट का प्रतीक्षा की जा रही है। अब झारखंड में विधानसभा चुनाव के लिए घोषणा कर दी गई है और झारखंड में आचार संहिता उसी के साथ लागू हो चुका है। बहुत सारे छात्र इसी को लेकर चिंतित है कि क्या सर कि अगर सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि आपको पता होगा CTET जो CTET वर्सेस टेट का जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में एक लंबी सुनवाई के बाद उसको रिजर्व रख लिया गया था। बहुत सारे चीजें जो है सामने अभी आ रही है, न्यूज़पेपर में भी आ रहे हैं। आज उसके डिसीजन पर भी बात करेंगे कि आखिर फाइनली फैसला किस तरह से आ सकता है और क्या-क्या बातें चल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी डिसीजन नहीं सुनाया है, एक चीज ध्यान रखिएगा। अब मान लीजिए बीच में या इस महीने अगर सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आ जाता है तो जो रिजल्ट जो है जिसे अभी पेंडिंग रखा गया है, रिजल्ट जारी नहीं किया गया है जेएसएससी के द्वारा, क्या रिजल्ट जारी किया जाएगा? क्योंकि झारखंड में विधानसभा चुनाव की वजह से जो है आचार संहिता लागू है। अगर जारी किया जाएगा तो किस आधार पर जारी किया जाएगा, उन सभी पर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट को लेकर, जैसा कि आपको पता है कि यह मामला पूरे देश भर से मामला जो है गया है सुप्रीम कोर्ट के पास कि CTET को राज्य में मान्यता मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। अभी जो बात है, चूंकि अब देखिएगा जो लंबे समय तक सुनवाई चली थी, सुप्रीम कोर्ट ने लंबे समय की सुनवाई के बाद मामले को रिजर्व रख लिया था कि डिसीजन हम बाद में देंगे और उसका भी फिक्स डेट नहीं होता है कब डिसीजन आएगा। अभी तक डिसीजन नहीं आया है। जो बातें अभी सामने आई है, आ रही है उसमें बोला जा रहा है, आपने भी सुना होगा कि जो बताई जा रही है कि CTET को मान्यता मिल चुका है, कुछ लोग कह रहे हैं कि CTET को मान्यता नहीं मिला है राज्य में, कुछ लोग बोल रहे हैं CTET को मान्यता मिल चुका है, लेकिन ये राज्य पर निर्भर करेगा कि राज्य सरकार उसे मान्यता दे रही है या फिर नहीं दे रही है। ऐसे भी अगर हम बात करें जो मामले सामने है, ध्यान रखिएगा ये सब जो बनी बनाई बातें हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं हमारे ये रिसोर्सेज से, ये रिसोर्सेज से, ये सब यूट्यूब पर वीडियो बनाने का एक मतलब कि तरीका होता है कि चलिए व्यूज मेरा आ जाएगा, लेकिन अभी तक देखिएगा सुप्रीम कोर्ट ने कोई निर्णय नहीं दिया है। सीधा सा बात करें तो शिक्षा जो एजुकेशन है ये समवर्ती सूची का विषय होता है। राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिलकर इस पर काम करती है। ज्यादा जो चीजें सामने आ रही है, जो न्यूज़पेपर में जो हिंट मिल रहा है उसके आधार पर यही लग रहा है कि CTET को मान्यता मिलेगा, लेकिन राज्य सरकार पर निर्भर करेगा कि अपने राज्य में उसको मान्यता दे रही है या फिर नहीं दे रही है, ये हो सकता है।
जो भी होगा सुप्रीम कोर्ट के निर्णय आने के बाद ही क्लियर हो पाएगा एग्जैक्टली क्या हो रहा है। ज्यादा अब सवाल उठता है कि कब सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आएगा। ज्यादा संभावना है कि इस महीने के अंत तक आने की संभावना है। हो सकता है कि फेस्टिवल की वजह से कुछ डिले हो, क्योंकि इस महीने के अंत तक आपको पता है कि दीपावली वगैरह, उसके बाद छठ वगैरह फेस्टिवल लगातार चलेगा, तो हो सकता है कि आपका नवंबर के लगभग जो है डिसीजन आ जाए। जो भी डिसीजन आएगा उस आधार पर हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, और जो भी डिसीजन आएगा, जो होल्ड किया गया है, पेंडिंग रखा गया है सहायक आचार्य का रिजल्ट एग्जाम वगैरह वन टू फाइव का, सिक्स टू एट का, आपको पता होगा इसमें करीब छब्बीस हजार वैकेंसी है वन टू फाइव और सिक्स टू एट लेवल के लिए, और सभी को होल्ड करके रखा गया है। आयोग को बोला गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि आप एग्जामिनेशन और सारी चीज आप काम कर सकते हैं, लेकिन आप रिजल्ट नहीं जारी करेंगे जब तक कि मेरा डिसीजन नहीं आता है। वही डिसीजन का इंतजार किया जा रहा है। अब सवाल उठता है कि मान लीजिए इस महीने या फिर नेक्स्ट मंथ जो है आपका निर्णय आ जाता है, तो क्या जेएसएससी जो है रिजल्ट जारी करेगा? जेएसएससी जो है सहायक आचार्य का जो रिजल्ट है वो जारी करेगा? यही सब बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं, क्योंकि निर्णय तो कभी भी आ सकता है। इसका उत्तर होगा, जो नियम है, जो आचार संहिता लागू होता है उसके तहत अगर देखा जाए तो कहीं पर यह प्रावधान नहीं है, रूल नहीं है कि अगर पहले से जो एग्जामिनेशन हो चुके हैं, आचार संहिता लागू होने पर अगर आयोग उसका रिजल्ट जारी करना करना चाहता है तो नहीं कर सकता, ऐसा कोई रूल नहीं है। बिल्कुल आयोग वो सारे काम कर सकता है जो पहले से निर्धारित है, या फिर कोर्ट ने किसी को पेंडिंग में रखा है, होल्ड पर रखा है, उसका निर्णय आया तो आयोग इस पर काम करेगा, रिजल्ट बिल्कुल जारी कर सकता है। अभी हरियाणा में चुनाव हुआ, उसमें भी देखिएगा रिजल्ट आया था। बहुत सारे ऐसे मामले हैं, आप लोकसभा चुनाव भी होता था तो उस समय भी देखिएगा तो रिजल्ट बहुत सारे आते थे, यहां तक कि एग्जाम भी लिया जाता था। और बिल्कुल पहले से अगर कोई डेट निर्धारित है तो एग्जाम भी बिल्कुल लिया जा सकता है। तो आखिर आचार संहिता में क्या चीजें नहीं होनी चाहिए? अब जैसे देखिए, अगर मान लीजिए ये छब्बीस हजार का डिसीजन आ जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा और इसका आयोग ने रिजल्ट जारी किया, ज्वाइनिंग लेटर भी दे सकता है, लेकिन सरकार का इसमें वर्तमान जो सरकार है जो ज्वाइनिंग लेटर बांटती है हाथों हाथ है विशेष समारोह करके, वो नहीं करेगी अपना क्रेडिट उसको, मतलब कि उस पर बात भी नहीं करेगी, प्रचार कहीं भी नहीं कर सकती है, ये नियम है। साथ ही इसमें किसी भी तरह का सरकार का इन्वॉल्वमेंट इसमें नहीं रहेगा। सरकार ये भी नहीं बोलेगी कि नहीं चूंकि अभी आचार संहिता के समय इसका रिजल्ट आया है तो कुछ भी नहीं कर सकती है। अब सवाल उठता है क्या आयोग ऐसा काम करेगा? तो ये आयोग, अब झारखंड में पता ही है कि आयोग किसके बस में होता है, सरकार की। भले ही पब्लिकली कुछ नहीं होगा, लेकिन अंदरूनी बातें तो चलती रहती है ना। आयोग पर निर्भर करेगा कि वो रिजल्ट मतलब कि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन आने के बाद आयोग पर निर्भर करेगा, जेएसएससी के ऊपर निर्भर करेगा कि रिजल्ट जारी करेगा या नहीं जारी करेगा। नियम यहां तक भी है कि जो रिजल्ट आ चुका है उसका ज्वाइनिंग लेटर भी दे सकती है आचार संहिता लागू होने के बाद भी। बहुत जगह आप देखिएगा नहीं नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, बिल्कुल वो गलत बता रहे हैं। कहीं भी आप देखिए आचार संहिता के इतना सारा नियम आप पढ़िएगा कहीं नहीं लिखा हुआ है। कल ही हमने आपको वीडियो बनाया था JTET में हमने आपको बताया था, क्योंकि कैबिनेट की बैठक अब होगी ही नहीं तो नियमावली पास होगा ही नहीं, तो सिलेबस नया कहां से आया, नया रूल कैसे बनेगा, आचार संहिता में नया वैकेंसी कैसे आएगा, क्योंकि कैबिनेट तो बैठक होगी ही नहीं, नया वैकेंसी आप नहीं ला सकते हैं। तो ये सारे नियम हैं, लेकिन जो पहले से निर्धारित है जैसे कि एग्जाम लेना, रिजल्ट जारी करना, ज्वाइनिंग लेटर देना, ये सब बिल्कुल आयोग अपने आधार पर कर सकता है, बशर्ते उसमें सरकार का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं रहेगा, सरकार उसको अपना क्रेडिट भी नहीं दे सकती है। क्लियर है? तो ये सारे नियम को ध्यान में रखा जाता है आचार संहिता के समय। अब सवाल उठता है क्या इसका जो आयोग रिजल्ट जारी करेगा, जैसा कि हमने बताया कम ही चांस रहेगा, अगर डिसीजन दे भी दिया जाता है तो कम ही चांस है कि आयोग जो है रिजल्ट जारी करेगा। लेकिन आयोग अपने आप में स्वतंत्र है, वो किसी भी तरह से कोई उस पर बैन नहीं लगा रहता है कि रिजल्ट आप जारी नहीं कर सकते, क्योंकि ये पहले का एग्जामिनेशन है जिसको होल्ड पर रखा गया था। अभी कुछ परीक्षाओं के लिए, जैसे अभी टेक्निकल एग्जामिनेशन के लिए क्या एग्जाम हो सकता है, तो बिल्कुल हो सकता है, लेकिन ये आयोग पर डिपेंड करेगा कि वो लेगी कि नहीं लेगी। बहुत सारे उसके कारण बता के एग्जाम नहीं लिया जाता है, वो अलग मैटर है, लेकिन एग्जाम ले सकती है, क्योंकि आप देखिएगा पूरा गूगल में सर्च आप कीजिएगा, आयोग जो चुनाव आयोग है उसके PDF या फिर जो उसके वेबसाइट पर भी जाइएगा तो ये सब कहीं जो सरकारी भर्तियां होती है उस पर किसी भी तरह से पहले से जो निर्धारित चीजें हैं उस पर होल्ड नहीं करती है, उसको बैन नहीं करती है। हाँ, नए वैकेंसी हो गया, सरकार का क्रेडिट लेना हो गया, ये सब चीजों को मना किया जाता है, वो बैन रहता है। क्लियर है? तो ये सब हमने डिस्कस कर दिया। फाइनली आपको CTET वर्सेस टेट का क्या मामला है वो हमने आपको बताया। अभी जो बातें चल रही है, जो न्यूज में आ रहा है वो हमने आपको बताया क्या बातें चल रही है, किसको मान्यता मिलेगा, मान्यता मिलेगा तो वो राज्य सरकार पर निर्भर हो सकता है। फाइनली क्या निर्णय होगा तो वो तो जब तक डिसीजन नहीं आ जाता है तब तक कहना मुश्किल है कि एग्जैक्ट क्या हो चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में। अब मान लीजिए डिसीजन आ गया तो क्या रिजल्ट जारी होगा, ये आयोग पर डिपेंड करेगा कि वो जारी करेगा या नहीं जारी करेगा। क्लियर है? तो वो सारी चीज हमने यहाँ पर डिस्कस कर दिया है। I hope सारे आपके डाउट वगैरह क्लियर हो गए होंगे। हमने आपको पहले ही ये सब डिस्कस हमने किया था। ये सब मामला जो है बहुत लंबे समय से चल रहा है, फैसला जो है सुरक्षित रखा रख लिया गया है। तीन दिन सुनवाई चली थी, दस घंटे की लगभग बहस हुआ था सुप्रीम कोर्ट में, फैसला सुरक्षित है। फाइनली अब देखिए क्या होता है।
तो ये सारी चीजें हमने जो यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। फाइनली आज का हम लोग सेशन यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। और स्पेशली अब चूंकि लंबा समय आप लोग को मिल चुका है तैयारी करने के लिए, तीन से चार महीने जनवरी के बाद जो है JTET का एग्जाम होगा, टीजीटी वगैरह हो गया, टेक्निकल वगैरह हो गया, बहुत सारे एग्जामिनेशन होने वाले हैं। तो जल्द से जल्द ये ऑफर चल रहा है आपका, आज ही तक ये लास्ट डेट है। अगर ज्वाइन करते हो वन टू फाइव के लिए मात्र नाइन फोर्टी नाइन और सिक्स टू एट के लिए वन जीरो फोर नाइन। और टीजीटी और जेट वगैरह या फिर अन्य परीक्षाओं के लिए ज्वाइन करते हैं तो उसमें ये ऑफर चल रहा है आज तक जो है आपका दो हजार रुपये आपको उसमें लेस कर दिया जाएगा, जो भी फीस रहेगा। आप मिनिमम फीस पर आप मतलब सारे कोर्सेज कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए जो हमारा WEBSITE है SVAROOP ACADEMY डॉट कॉम, या फिर जो हमारा ऐप है, या फिर हमारा जो नंबर है जो seven double zero four five seven nine seven zero, इस पर भी आप कॉन्टैक्ट करके एडमिशन ले सकते हैं। तो आज का सेशन हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अब नेक्स्ट सेशन में। Thank you everyone.